नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे फूले फूले भटूरे, वो भी सीक्रेट ट्रिक्स के साथ। ये देखिए दोस्तों, कितने फूले फूले लग रहे हैं। वाह, देखने में यम्मी और खाने में उससे भी ज़्यादा यम्मी। दोस्तों, आज हम कुछ सीक्रेट के साथ आपको भटूरे बनाना सिखाएंगे। अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि उनके भटूरे फूलते नहीं और या फिर वो बढ़ते नहीं, ये छोटे पड़ जाते हैं। जितना साइज करते हैं उतना नहीं होता, छोटे पड़ जाते हैं। तो आज हम कुछ सीक्रेट के साथ आपको बताएंगे कि आपके भटूरे कैसे फूलेंगे और ये भटूरे जरूर फूलेंगे, सौ परसेंट फूलेंगे। तो चलिए बनाते हैं आज के भटूरे। भटूरे बनाना बहुत ही इजी है। अक्सर हमें मुश्किल काम लगता है भटूरे बनाना, जब वो नहीं फूलते तो हमारा मन बहुत ही उदास हो जाता है। तो आज इस वीडियो में जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगी वो ध्यान से आपने देखने हैं और वैसे ही आपने करते जाना है और वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत ही मायने रखता है। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आपने भटूरे बनाने हैं। भटूरे बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है एक बाउल मैदा। आप आधा किलो ले सकते हैं, जितना भी आपको बनाना है उस हिसाब से आप आटा ले लीजिए, मैदा ले लीजिए। इसको पहले छान लीजिए, क्योंकि अक्सर बरसात के मौसम में कीड़े वगैरह डलने का डर रहता है इनमें, तो आप इसे छान कर ज़रूर लें। और छानने के बाद मैंने यहाँ ली है जरा सी चीनी। चीनी बस आपने थोड़ी सी ही डालनी है, ज़्यादा चीनी आपने नहीं डालनी है, क्योंकि यदि आप ज़्यादा चीनी डाल लेंगे तो आपका भटूरा फूलेगा भी नहीं और तुरंत ही आपका भटूरा लाल हो जाएगा जैसे ही आप तेल में डालेंगे। तो चीनी आपने ज़रा सी ही डालनी है। दोस्तों, अब इसमें डालते हैं अजवाइन। अजवाइन से जो हमारे भटूरे बनेंगे बहुत ही टेस्टी बनेंगे और जो अजवाइन होती है वो अलग ही मज़ा देती है भटूरों में, इसलिए आप अजवाइन इस तरह से डालें। एक चम्मच के करीब आप क्रश करके इस तरह से डाल सकते हैं इसमें। अगर नहीं डालनी है तो स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने डाला है एक छोटा चम्मच नमक, आप ले लीजिए नमक। और नमक के बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पर मीठा सोडा, चुटकी भर, जो खाने वाला सोडा होता है, बस ये वही है सोडा। यहाँ पर बेकिंग पाउडर का प्रयोग नहीं करेंगे, सिर्फ सोडे का प्रयोग करेंगे। तो इस तरह से मैंने डाल दिया है और इनको ना हाथों से ऐसे मिक्स कर लें। इसके बाद हम डालेंगे इसमें ऑयल। ऑयल आपने दो बड़े चम्मच इस तरह से डालने हैं और इसको इस तरह से मिक्स करना है हल्के हाथों से, और इसे मिक्स करना है ताकि सारा ऑयल जो है वो अच्छे से इसमें ऑब्जर्व हो जाए। तेल को ऐसे ऑब्जर्व करके आपने इसमें डालनी है दही। दही के मैं यहाँ ले रही हूँ चार चम्मच, दो भी ले सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर चार चम्मच ले रही हूँ। जो टेबल स्पून होते हैं वो मैंने दही के लिए हैं चार। तो इस तरीके से आपने इसको मिक्स करना है, ज़्यादा जोर नहीं लगाना है, ज़्यादा नहीं रगड़ना इसको, बस हल्के हाथों से इसे मिक्स करते रहे ताकि जो दही है वो भी सारे में ऑब्जर्व हो जाए हमारे आटे में। तो इन बातों का आपने ज़रूर ध्यान रखना है, ज़्यादा मसलना नहीं है, बस हाथों से इस तरह से मिलाना है इसको। और अब आपने जब इसको गूंदना है तो आपने क्या करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ, आप देख रहे हैं, इस तरीके से ही आपने इसको गूंदना है। जैसे हम गेहूं का आटा गूंदते हैं रोटी बनाने के लिए, वैसे आपने नहीं गूंदना है, ज़्यादा जोर नहीं लगाना है, हथेली वगैरह का प्रयोग नहीं करना है। तो आपने इस तरीके से इसको गूंदना है। अगर आप ज़्यादा जोर लगाएंगे, मुट्ठी बंद करके इसको गूंदेंगे तो ये चीड़ा सा हो जाएगा, आपके जो भटूरे हैं वो नहीं फूलेंगे और बड़े भी नहीं होंगे, साइज उनका छोटा-छोटा ही बनेगा। तो इस बात का ध्यान रखें। तो इस तरीके से दोस्तों थोड़ा-थोड़ा पानी करके डालते हुए आपने इस तरह से इसको मसल लेना है, थोड़ा ज़्यादा जोर नहीं लगाए। जैसा कि मैं आपको सारा दिखा रही हूँ करके, वीडियो मैंने नहीं काटी है बीच में से। आप इस तरीके से इसको इकट्ठा कर लें आटे को। अब आपने क्या करना है, इसको हमने पीटना है। ये रहा आपका पहला सीक्रेट। आपने इसको आटे की तरह नहीं गूंदना है, इस बात का ध्यान रखना है। इसको बस पीटना है इस तरीके से। कम से कम 10-12 बार इसको ऊपर से नीचे पीटते जाएं। यही इसका पहला सीक्रेट है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके जो भटूरे हैं बिल्कुल मुलायम बनेंगे, अच्छे बनेंगे, फूलेंगे भी वो और बड़े भी बनेंगे। बीच में आप थोड़ा सा ऑयल लगाकर हाथ में इस तरीके से इसको दोबारा से पीटें। कम से कम 10-12 बार आपने ये स्टेप जरूर करना है। और थोड़ा सा हल्के हाथ से ही इसको मुक्की सी देकर इस तरीके से इकट्ठा करके रख देना है। अगर 10-12 बार से ज़्यादा हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, कर सकते हैं, लेकिन इससे कम नहीं करना है, क्योंकि इससे कम में आपके भटूरे अच्छे नहीं बनेंगे। और अब दूसरा सीक्रेट, दूसरा सीक्रेट क्या है कि आपने इस तरह से इसको गूंदना है। गूंद के इस पर तेल लगा ले थोड़ा सा और कपड़ा गीला करके निचोड़ के कॉटन का कपड़ा इस तरीके से इसको ढक कर रख दें 15 मिनट के लिए। ये रहा आपका दूसरा सीक्रेट। अब इसको 15 मिनट की रेस्ट देने देते हैं। 15 मिनट के बाद ये देखिए दोस्तों, मैं दिखा रही हूँ आपको, ये इस तरीके से बन गया है। हाथ लगाते ही आपको लगेगा कि ये बहुत ही मुलायम हो चुका है। इस तरीके से दोबारा से इसको कर लें, 3 से 4 बार कर लें इसको, थोड़ा सा मसल के इसको दोबारा से पीटना है आपने, 1 से 2 बार आप पीट सकते हैं। अब रही हमारी तीसरी सीक्रेट बात। तीसरी सीक्रेट बात है, जब आप लोई बनाते हैं तो इस तरीके से बनाएं, एकदम पेड़ा नहीं तोड़े, इस तरीके से आपने करना है और इसको ऐसे तोड़ना है। अब इसकी लोई बना लें। लोई में कोई भी लाइनें वगैरह नहीं होनी चाहिए ज़्यादा। इस तरीके से आप लोइयाँ बना लें जितनी आपकी लोइयाँ बनती हैं। बिल्कुल प्यार से आपने भटूरों को बनाना है और कोई भी ताकत आपके भटूरों को फूलने से नहीं रोक सकती अगर आप इस ट्रिक से बनाते हैं भटूरे। तो इसी तरीके से आपने ये तोड़ तोड़ के सारे जो आपकी लोइयाँ जितनी भी बनेंगी आपने बना लेनी है। पहले तोड़ के रख लें सारा और फिर लोइयाँ बना लें उनकी। और अब रहा अगला सीक्रेट। अब आपने लोई तो बना ली, लोई बनाकर दोस्तों आपने इसको ढक कर रखना है गीले कपड़े से ही। गीला कपड़ा निचोड़ के आप इसके ऊपर ढक कर वापस से रख दें पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट में ये बहुत ही अच्छे बन जाएंगे, मुलायम बन जाएंगे। तो इस तरीके से आपने ढक कर रख देना है। पंद्रह मिनट के बाद ये लीजिए दोस्तों, देखिए मेरे ये और भी फूले फूले से लग रहे हैं, बिल्कुल मुलायम हो चुके हैं। अब इनको बेलने का ट्रिक, बेलने के लिए आपने क्या करना है, बेलन पर तेल लगा लें ताकि ये ना चिपके बेलन पर। और जहां आपने बेलना है सरफेस पे, उस पे भी आप तेल लगा लें। इस तरीके से थोड़ा सा आप तेल लगा लें और लोई उठाएं इस तरीके से। यहाँ मैं तेल लगा लेती हूँ और इस तरीके से आपने हाथों से करके बेलन की सहायता से इसको बेलना है। ध्यान रहे जब भी आप बेल रहे हैं कहीं से मोटा पतला नहीं होना चाहिए, एक बराबर होना चाहिए सारी जगह से। आप गोल शेप कर सकते हैं इसकी या लंबे लंबे भी कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है जैसे आप शेप में बनाएंगे भटूरे। ये देखिए दोस्तों, मैंने बेल लिया है, बहुत ही मुलायम चिकना सा लग रहा है आटा, बिल्कुल भी जोर नहीं लग रहा है इसको बेलने में। तो इस तरीके से आपने हाथों से उठाकर ऐसे करके और गरम तेल आपने पहले ही रख देना है, गैस पर चढ़ा देना है गरम तेल, पूरे गरम में आपने इस तरीके से ये डाल देना है। अब अगला सीक्रेट, जब भी आप इसमें डालें गरम होना चाहिए तेल एक तो, और दूसरा आप जब भी डालेंगे तो इस तरीके से आपने पहले जो भी आप कड़छी ले, जो भी चम्मच है, इस तरीके से दबा दें और उसके बाद इसको पलट दें। पलटने के बाद आपका भटूरा बहुत ही फूल जाएगा, अच्छे से फूल जाएगा, ना ये कच्चा रहेगा और ना ही ये सिकुड़ेगा, बिल्कुल भी नहीं सिकुड़ेगा और ना ही ये चीड़ा रहेगा। तो इस तरीके से मेरा भटूरा बन गया है। ये देखिए दूसरा स्टेप कर लेते हैं, हमने दोबारा से लोई ली है, इसको ऐसे कर लेते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, अगर आपने वैसे ही तोड़ लिया पेड़ा जैसे आप रोटी के लिए तोड़ते हैं, तो आपने क्या करना है, इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ इसको ये इस तरीके से होना चाहिए। तो दोबारा से कर लेते हैं, तेल लगाते हैं दोबारा सरफेस पे और इसको बेल लेते हैं। बेलने के बाद वही प्रोसेस दोबारा से तेल में डालेंगे इसको और एक बार छलनी की सहायता से दबा दें ऊपर से और इसको पलट दें। आप जैसे मैं कर रही हूँ ऐसे ही करें तो आपका भटूरा भी फूलेगा, सौ परसेंट फूलेगा आपका भटूरा। तो ये लीजिए दोस्तों, मेरे भटूरे तैयार हैं। इसी तरह से आपने सारे भटूरे बना लेने हैं। सारे भटूरे बनाकर आप छोले डालकर इसको खा सकते हैं। आपको बहुत ही टेस्टी लगने वाले हैं आज के भटूरे। तो आपने ये थोड़ी सी बातें ध्यान रखनी है, जैसे कि जब आप आटा गूंदे तो आपने इसको ढक कर रख देना है पंद्रह मिनट के लिए गीले कपड़े से, और जब आप लोई बनाएं, लोई बनाकर भी इसको पंद्रह मिनट के लिए गीले कपड़े से ढक कर रख देना है। और जब आप बेलें इसको तो जैसे मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आप बेलें। आपके जो भटूरे हैं ना तो वो फटेंगे और फूलने से कोई नहीं रोक पाएगा उनको। बहुत ही अच्छे भटूरे बनेंगे अगर इस ट्रिक से बनाएंगे। तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।